वेलो इस्टुएंट्स वेल्कम टू माई यूटूब चैनल केमिस्टी वाज मैसल फासिस बासकर सीनियर केमिस्टी फेकल्टी ऑफ चार्टी ग्रोप इंस्टूशन बचो आज हम लोग की स्टार्ट करने वाले हैं सेकिंड लेक्चर डट इस आ मॉडर्न प्रियोड टेबल ठ लोग फॉर्म प्रियोड टेबल की आम जो आज का करेंटली पढ़ते हैं यह बच्छो एक्सपेरिमेंट्स बच्छो आपका डिफाइन होता है जहां पर बच्छो इन्हों ने एक्सरे को बच्छो यूज किया था और एक्छली में एक्सरे की बच्छो फ्रिक्वेंसी है चाइन जो फ्रिक्वेंसी तो इस फ्रिक्वेंसी पोदने रेलेट गिया था तो अंडरूड अफ्रिक्वेंसी कि डालक्रोशन टू एटोमिक नंबर के बारे मताओं तो बच्छो यहाँ पर आपका यह नंबर ऊफ प्रोट्रॉन एंड नंबर ऊफ लेक्ट्रॉन, ठीक ह में थोड़ा से information आपको मैं दिना चाहूँगा मैंने आपको atomic structure discuss किया था हेंरी मुशले के time में बचो आपका discovery of electrons क्या बचो discovery of electrons and discovery of protons तो इनकी बचो discovery already हो चुकी थी आप discovery होने के बाद ये बचो actually मैं आपकी 18th century के बात की बात है तो उसमें ये वेटा discovery हो चुकी थी discovery होने के बाद हेंरी मुशले को बच्चो फाइदा क्या मिला हेंरी मुशले को फाइदा मिला कि भाई जो भी आपके frequency थी एक्स रेकी उस frequency के respect में जो बच्चो किसी भी element के जो atoms थे उन atoms का जो outermost electrons जो बच्चो प्रेजेंट थे फिर पोट्रों तो बच्चो सेंटर पर होता है निकलिस के अंदर तो आउट्रमोस इलेक्ट्रों से वो बच्चो कोछ आपने particular frequency जो एक्स रेकी थी उसको मतलब absorb कर रहे थे तो कुछ particular frequency को अब्सॉर्ब कर रहे थे बेप को कुछ बेटा absorb नहीं कर रहे थे तो उसी particular point पर क्या discuss हुआ कि बच्चो जो इस frequency को absorb कर रहे थे उसके base पे आपके capital Z को रिप्रेजेंट किया गया तो मतलब जो frequency थी इस डार्ट्री प्रपोश्चनल टू कापिटल Z अब Z जो होता है बच्चो नमबर ओ प्रोट्रोंस प्रोश्चनल है तो मैं फिर से रिपीट करूंगा henry law henry muslik recording बच्चो एक्सरी करें यूज किया था एक्सरी बच्चो बेव की फॉर्म को define करता है तो बच्चो या करें बेव की फॉर्म है तो इसकी frequency बच्चो डिफाइंड होगी और इसी particular frequency को बच्चो जो आपके element उसमें आपके डिस्कवर हो चुकी थे उन elements के बेटा आपके जो आउट्रमोस इलेक्ट्रॉंस हैं क्योंकि इलेक्ट्रॉंस की discovery भी हो चुकी थी प्रोट्रॉंस की discovery भी हो चुकी थी तो जो आउट्रमोस इलेक्ट्रॉंस से वो particular frequency को absorption सो कर रहे थे different elements according तो बच्चो यहाँ पर frequency को आपके atomic number से relate किया गया क्योंकि क्या होता generally बच्चो को frequency और z का relation समझ में नहीं आता है इसलिए मैं आपको atomic structures relate किया है तो इस तरीके से बच्चो आपका under root of f frequency directly proportional to atomic number defined हुआ है जहाँ पर बच्चो मैं इसको लेख सकता हूँ इस तरीके से भी कि under root of frequency it is directly proportional to z जहाँ पर बच्चो हम f के बारे मोलेंगे तो this is the characteristics to element जो भी elements है उनकी properties को define करने के लिए frequency बच्चो यहाँ पर यूज की गई थी यह बात आपको यहां तक समझ में आगई होगी और इसी बच्चो इसी particular pattern के ऊपर इसी particular basic principle के ऊपर बच्चो आपकी long form of modern periodic table बच्चो design की जाती है तो long form of modern period table के अंदर बच्चो कुछ statements आते हैं उन्हें statements को हम रूप पढ़ेंगे कितनी rows होगे कितनी बड़ा columns होगे तो आते हैं according to musli law state that the frequency of spectral lines in the characteristics x-ray spectrum is directly proportional to the square of the atomic number of the element is considered as the musli law तो हम इसको ऐसे लिख सकते हैं तक या बच्चो देखो जरा frequency का अंडर रूट directly proportional to z अपने इसको लिख सकते हैं f is equal to क्या बच्चो क्या जैड का बच्चो हम लोग यहां पर अगर मैं square करूं तो देखो देख सकते हो आप क्या गलत होगा बिल्कुल सही क्योंकि बच्चो यहां से इसको मैंसे लिख सकते हैं आप देख सकते हो यहां से इस point को मैंसे लिख सकते हैं कि बच्चो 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 ब यहां से बच्चो इस्मॉल ए और स्मॉल बी क्या है स्मॉल ए स्मॉल भी बच्चो है आपका स्पेक्टर्लाइनगा कया बच्चो इस्पेक्टर्लाइन इस के बाद बच्चो आंगे कोछ और बे सिक्ट पैबल को समझने के लिए इसके पहले जितनी भी आपकी टेबल्स डिजाइन हुई है एलिमेंट्स की तो आपका जो बेस ता आपका प्रियोड टेबल्स को डिजाइन केरने के लिए अटोमिक नंबर नहीं था लिकिन यहां पर आपका जो प्यूड़क फंक्शन डिफाइंड हुआ है तो वह बच्चो जो आपकी फिजिकल प्रोपर्टीज एंड केमिकल प्रोपर्टीज ठीक है फिजिकल प्रोपर्टीज एंड केमिकल प्रोपर्टीज यहना ओफन एलिमेंट ओफ एन ओफन एलिमेंट और पिरियोडिक फंक्शन और पिरियोडिक फंक्शन और पिरियोडिक फंक्शन ओफ इ its atomic weight तो इसको में इस तरीके से लख सकते हैं कि बच्चो आपका जो physical properties है और किसी भी element की जो chemical properties है वो बच्चो आपकी periodic function of its atomic weight तो यह बच्चो यहां पर statement आपका design होता है और जहां पर बच्चो मैं discuss करूँगा कि यहां पर आपकी total saving periods आते हैं और 18th group आप किस तरी किस design होते हैं तो अब एक point में और बताँगो आपको की बेटा mostly actually में three elements की discovery भी की थी जिन elements के बारे में मैं आपको बताना चाहूँगा तो बच्चो सबसे पहले बटा आता आपका hopmium 72 atomic number बच्चो और आपका technician करके बच्चो 43 atomic number और आपका रहनियम करके बच्चो आपका 75 atomic number तो इन elements की discovery के बारे में भी बच्चो आपकी CT में questions आ सकते हैं ठीक है आपका easy आपका यह point नहीं से बनता है तो तीन element है बच्चो जिसके बारे में मतलब मुशले ने defined किया था और discovery की दी बाकी इसकी पीछे जो basic principle है वह आपका आपका याद रखने पड़ेगा कि वाच्चो जो frequency है उसका square root directly proportional to atomic number clear point ओक है अब बच्चो यहाँ पर हम discuss करना जा रहे हैं next point modern table जो आपके design हुई है वो आपके सामने में display किया है आपको देख रही होगी modern period table को समझना है तो बच्चो मैं पहले पताऊंगा यहाँ पर आपके total कितने group आते हैं और कितने आपके periods होते हैं तो period के बारे बच्चो मैं बात करूँगा तो यहाँ पर आपके जो total periods होगे that is the seven periods right total आपके यहाँ पर बच्चो ना दिस इस बन two three and this one is four five six seven तो seven बच्चो यहाँ पर आपके इस तरीके से आपके periods है right बच्चो आपके इसकी बताओंगा यहाँ पर आपके जो ग्रूप से है वह आपके total एटींज सब्सक्राइब तो बच्चो आपको इंदर बच्चो आपको इसके बारे में बात करूंगा तो यह बिटा आपका फस्ट और शिक्न गृप है इन दोनों को बिटा मलाकि यहां पर बोला गया इक पॉला गया इसके सब्सक्राइब बारे में पर इसके बारे में एक पॉंट आपको ब्लकलम बताऊंगा कि बच्चो इसको इस दिये बोला गया कि जब आप सकते हों के वह अपके सब्सक्राइब करेगा इसी तरीके से बच्चो आते हैं नेक्स आपका एक पी ब्लोक बच्चो बोरान फैमिली से लेके और बच्चो आपकी नोबल गैसिस तक तो यह बच्चो आपके पी ब्लोक के रिप्रेजेंट करते हैं तो अपन पी ब्लोक को कहें समझेंगे कि बही किसी भी अलिमेंट के लेक्चों निक करता हूँ तो करने के बाद बच्चो लाष्ट लेक्ट्रोन अगर बच्चो P सबसेल में एंटर कर रहा है तो डेफियंटली हम बोल सकते हैं कि वो अलिमेंट आपका पी ब्लोक से ब्लोक करेगा next one is बच्चो D-block तो D-block के बारे बच्चो मैं बात करूँगा तो scandium से बच्चो स्टार्ट होता है ओ बटा जिंक तक अब यहां बच्चो यहां भी same statement वही जाएगा कि अगर बच्चो आप किसी भी element के electronic encryption कर रहे हो तो last electron जिस subcell में जा रहा है अगर वो subcell बच्चो D-subcell आएगी तो D-subcell आएगी तो मत्ब बच्चो वह element आपके D-block से बिलोग करेगा इसी तरीके से बच्चो आपके F-lock आते हैं तो F-lock के अंदर बच्चो आता है आपका lanthinoid and actonoid series मत्ब 57 से 71 और next बच्चो आपके 89 से लेके वन जरू थे अटो नमबर तो यहां बच्चो लेंट अक्रोंड शीरिज आती है तो इसके बारे मैं बताना चाहूँगा कि बच्चो लास्ट उलेक्ट्रोन है अगर आपके F-subcell में जाएगा तो डेफिनिटल आप टिक कर सकते हो कि वो आपका element F-block से Belong करेगा तो बच्चो टोटल आपके 4 यहाँ पे इस तरीके से बच्चो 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 काते है अब ग्रूप मैंने बता है बच्चो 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 बंच से 18 तक आपके periods बच्चो कितने आते हैं मैं बच्चो क्या करने माला हूँ कि किसी भी element का atomic number आपको गर नहीं पता है तो आप इसी magic number के help से निकाल सकते हो तो magic number का आपका यह उजोगा जैसे मान कर चलो मैं आपको बताऊंगा कि बच्चो अपनको helium का पता atomic number यह तो आपको simple से पता है hydrogen का भी आपको पता है जब बच्चो आपको hydrogen atomic number पता है तो उसके base पे बच्चो आप lithium का, sodium का, potassium का, rubidium का, cesium का, frenchum का, frenchum is radioactive element तो इन elements का आप easily atomic number को रटना नहीं है आप easily find out कर सकते हो with the help of magic number with the help of magic number से आप यहाँ पर easily find out कर सकते हो what is the magic number so that is the 2, 8, 8, 18, 18, 32, right तो इनकी help से आप easily बच्चो find out कर सकते हो किसी भी अगर मैं एक simple से point आप और बता हूँगा suppose मानकर चलो बच्चो अपनको पता है, suppose बटा आपके nitrogen का atomic number आपको पता है next अगर मैं बता हूँ यहाँ पर धान से देखना next अगर मैं बता हूँ यहाँ पर कि बच्चो बैरिलियम का क्या पता है आप बोलोगे बिल्कुल मुझे बैरिलियम का पता है और second period के element को ही सिर्प आपको याद रखना है तो ये तो याद करना बहुत ही आसान है ठीके मैं और उसमें से कम कर देता हूँ आपको neon भी याद नहीं रखना है ये भी वाद मैं बता रहा हूँ आपको हर किसी group जो है उस group के जो first element है उसको आपको बस ध्यान देना है बागी के नीचे के element के atomic number आपन कैसे ही निकालेंगे तो उसके लिए बच्चो magic number होता है जो मैंने बता है 288 18 18 32 उसकी help से आप किसी भी element का atomic number निकाल सकते हो तो ये actually में use होता है बच्चो magic number का ठीक है इसके बारे में हम लोग बात करेंगे और ऐसे बच्चो आपको बताओ तो 3D series भी थोड़ी सी important होती है 3D series के भी element को मैं इसके सबके saltric बताओंगा आपको याद करना ठीक है इसके बाद है 28 होता है तो इसके बाद आपको यहाँ पर निकालने के लिए में magic number के help आपको दूगा तो magic number में बैलू जाड करोगे ना तो एड करते हैं आपको यहाँ तो पहुंच आप पैट्रम तक क्लियर है ओके इसके मैं सॉट्रिक बोलता हूं जैसे बचो यह पर बोलता हूं निकल पैलेडियम और पैट्रम को मैं क्या बोलता हूं जैसे नहीं पढ़ोगे तो पिटाई हो गई आपको समझ सकते हो तो आपको आपको समझ सकते हैं अब इसके बाद अब मैं आपसे बूलना चाहूंगा की बचो ऑर्डन प्रिडो टेबल डिजाइन जो करी जा रही थी की गई थी उसके पीछे यह जो हम बात करते हैं बचो कि एक्शली पीरियोडिसिटी का एक्शली मीन क्या होता है उसको जाला समझने कोशिश करेंगे तो मैं बच्छो यहां पर बात एक्शली करने जा रहा हूं periodicity की राइट तो periodicity का actually mean क्या होता उसको हम ध्यान से बटा समझेगे इसके अंदर बच्चो एक word बटा period period का मतलब बच्चो क्या है जैसे मैंने पहले बताये था कि एक time interval के बाद फिर से आपकी similar properties आपकी repeat होने बाली है जैसे मैं फिर से repeat बताऊंगा इसमें periodicity के अंदर मैं तर्म बच्चो यूज करूं like repetition अब repetition बच्चो किसका properties का आप वही जो properties बच्चो gradually तो increase करेंगी या फिर gradually decrease करेंगी तो मैं इसको इस तरीके से बोल सकता हूं क्या कि जो भी आपका यहां पे इस तरीके से elements आपके रखे जा रहे थे उनके अंदर आपकी जो periodic properties थी या तो बच्चो वो क्या हो रही थी या तो बच्चो वो repeat होने बाली है बिल्कुल सही या फिर बच्चो gradually आपकी properties increase हो रही है gradually के मदब slowly usually आपकी decrease करेंगी या फिर बच्चो आपकी जो properties वो gradually आपकी decrease करेंगी तो जहां से देखना periodicity के actually mean बाल समझा रहा हूँ periodicity के actually mean क्या है कि बच्चो repetition या फिर gradually increase या फिर gradually decrease और क्या बच्चो properties और properties किस time के बाद after fixed interval of time after fixed interval of time after fixed interval of time के बाद बच्चो फिर से आपकी properties repeat होने जा रही है repeat होती है तो इसी को बच्चो हम लोग बोलते हैं periodicity और periodicity के अंदर बच्चो आपकी properties या तो बच्चो repeat होगी या फिर gradually increase होगी या फिर gradually decrease होगी जैसे आपनको पता होगा trend class में पढ़ा होगा कि down the group आने पे size gradually increase होता है लेट से राइट जाने पे पिरिएड के अंदर आपको जो size gradually आपका decrease होता है या जनरल आपने ये trend पढ़ा होगा और अगर बच्चो में start करूँ सब इस potation से तो में पोटेशन से मूब करता जाओंगा लेट से राइट में इस तरीके से बच्चो में पहुचोंगा क्रिप्टॉन तक अगर क्रिप्टॉन को बच्चो में फर्दर बच्चो आप आँगो rubyडियम पे तो आप देख सकते हो बच्चा potassium और rubyडियम की जो प्रॉपार्टियम जैब वो सेम है आपकी वटका calcium की ग्रेजुली इंक्रीज कर रहे हैं जब आप मूब करोगे बच्चो प्रियुड के अंदर ये फिर गुरुप के अंदर बास वहाई क्या तो ये बच्चो अक्षिल में आपका मीन होता है प्रियुडिशीटी का बास वहाई आपको आगी क्लियर पॉइंट है अब चलते हैं ब डिगोनल रिलेशंशिप के बारे मैं थोड़ा से में आपको आईडिया दूगा लेकिन बाद में आपको पढ़ागँ बच्चो प्रॉपलिटिस के अंदर टैंसर मत दिना यहां पर वी बच्चो मैं थोड़ा आइडिया देने बाल हूं देगने दान से यहां बच्चो हम जो टिक कर रहे element वो element है बच्चो फस्ट आपका element है that is the lithium chicken one is beryllium next is boron next is carbon next is nitrogen बच्चो 1,2,3,4,5 lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen इसके नीचे बच्चो element कौन सा है यहाँ पे sodium है आप उनको कि बच्चो हम जो बात करें diagonal की बात करते हैं जैसे आपको पता है कि यह बच्चो यह जो लाएन है this is called diagonal right this is called diagonal तो बच्चो यहाँ पर क्या है कि मैंने बच्चो लीथियम को मिटा यहां से लीथियम को आप बटा lithium and beryllium magnesium यहां बच्चो आपका boron carbon nitrogen and नीचे बच् इसके बात बच्चो आपको बच्चो बच्चो कि इसको बटा डिफाइन करेगा शिल्कॉन को बिल्कुल सही बटा शिल्कॉन को डिफाइन करेगा इसके बच्चो कार्बन कार्म बच्चो फॉस्परोस को डिफाइन करेगा कार्म बच्चो कि इसको फॉस्परोस को तो यहा बच्चों में इसके elements sodium next is magnesium next is aluminum next is silicon next is phosphorus तो इसके बच्चा यहां पर हम बच्चों डाइगोनल देखो डाइगोनल इसी तरीके से रफाइन होता है ना तो देख सकते हो तो बच्चों लीथम के साथ magnesium बैल्यम के साथ आपका बैचों aluminum, बोरोन के साथ आपका silicon, कार्वन के साथ आपका phosphorus तो यह जो बच्चों डाइगोनल आपको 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 देना यह पर डाइगोनल बनना है कुछ्छे सरी के इसके सबीच में तो यह जो प्रॉपरिटी जो बच्चों उसको बोलते हैं हम डा किसे बच्वायों चार्श डिंसिटि से हम रिलेट कर सकते हैं चार्ट डिंसिटी अक्ष लियुक्श्ली में क्या बोलती है चार्ट चार्ट पर दियुक्रेट के बारे में बात कर रहा हो मतलक्त मैं ऐसे बोलूगा कि चार्ट डिवाइड masa चार्ज टेवाईडबई तad मैगनीशय का जो बाई चार्ज घी साइड रेषीव आएक आज वो आपको एककल होता है कैसे एककल व होता है वह आपको बताना ज़रूरी है कि में जब आप यहta यहां की बात करोगे ऊधरर बाट करोगे तो जब आप यह पॉइंट समझना है कि बच्चों डाउन दीगुरोप आ रहा हूं मैं इदर लीथियम इदर आपका मेंगनीश्य में डिगोनेश्य शिप आ रहा है तो ऊपर दोको साइज वे लीथियम का साइज भी छोटा है चार्ज बच्चों काम है मेरी सेम का साइज भी बड़ा है च होगे बच्चों फूरटोंस तो अरब बच्चों अगर आपके नंबोरन पर पोटोंस बढ़ रहे मैं बड़ रहा है तो ना है ότι बच्चों अधिक है चारज भी immediate है, Beryllium का size भी कम है, और आपका चार्ज भी कम है, जिसके बएसे charge भई, size ratio आता है, बहुत लगबग आपका सेम के लिकल के आता है, तो यह बच्चों आपका एक base है, जिसके base पे आपकी Diagonal relationship के जो properties दिफाइन की गई है, clear point है, ओके बचो नेक्स बच्चो हम लोग यहां पर बताएंगे कि आपको जो modern आपकी प्रियोट टेबल है उसके अंदर जो elements है उसको अपन याद कैसे रखेंगे ठीक है तो याद रखने का logic में आपको यहां पर बता रहा हूँ ठीक है तो सबसे पहले बच्चो मैं बताऊंगा आपका बच्चो मैं बताऊंगा तो बच्चो यहां पर आपका मैंने बताया था कि एस ब्लॉक के बारे में जब भी बात कीज आएगी तो हमेशा बच्चो जो भी elements आपके present है उन elements के अंदर जब हम बच्चो एक्ट्रोन के इस आपको सिखाएंगे तो आपको इमें बताऊ होंगा कि देखो बच्चो लास्ट आपका जो लाष्टट्रोन है बहुं राश्ट्रोन आपका ऐस सब्सेल के अंदर एंटर कर रहा है तो जिसके वैसे हम इसे बोल सकते हैं कि यह element आपके ऐस bers से बिलॉंग करेगा ठीक है एस व्लोक से बिलॉग करेगा जिसके अंदर बच्चो आपके यहाँ पे टू गुरूप्स होते हैं बटा आपका गुरूप फर्स्ट एंड गुरूप सेकेंड ठीक है गुरूप फर्स्ट को बच्चो हम लोग बोलते हैं ऐलकली मेटल्स बोलते हैं और बोलने के पिछे रीजन क्या है कि जब बच्चो आप फिस्ट एक एलिमेंट्स को बड़ा अधर दन हाइड्रोजन एन फ्रेंशियम इन दोनों को छोड़ने के बाद बच्चो लीथियम शोडियम पोटेशियम रुबीडियम सीजियम इन एलिमेंट्स को अगर विटा बॉटर में लिएन अर्थ मेट्टल्स तो एल्कलाइन अर्थ मेटल्स बोलने के पिछे एन अगर बागी की जो बच्चो है अगर इन एलिमेंट्स को पड़ा यहां पर बेशब्चो आपको लिएशियम टेरिंशियम इसको गईर बच्चो एन एलिमेंट्स को यहां STodam परमिशन होगा ये इसका जो बच्चो बेसिक स्टेंथ होगा वह फस्ट एसे बच्चो आपका लेस होगा तो बच्चो यहां पर अर्थ का जो अपर सर्फीस है उस अपर सर्फीस के ऊपर जो बच्चो कसदने के बच्चो itsत जो बच्चो से मडेशम के अर्थ के बच्चो में बच्चो अर्थ के आपर सर्फीस पर आसाणी से बच्चो सकते हो आसानी से different compound के form में प्रिजेंट होते हैं जैसे बच्चों में बता हूँ यहाँ पर calcium के बारे में तो calcium के बारे बच्चों मैं बता हूँ तो calcium बच्चों मिलता है calcium carbonate के face में अगर बच्चों अपने इसको बता फॉर्म होता है तो वह बच्चों आपकी वहां पर लगाई गई है जहां पर बच्चों केल्सियम का calcium oxide का प्रजेंस काफ़ी अधिक है calcium carbonate का प्रजेंस अधिक है क्यों तो cement के बच्चों calcium oxide का जो प्रजेंस होता है इस एराउंड फिप्टी टू फिप्टी फाइफ परसेंट तो समझ सकते हो इतना अधिक परसेंटेज हो रहा है आपका तो cement industry के अंदर बच्चों calcium oxide का maximum परसेंटेज है और cement industry जो बच्चों उस reason में आपकी लगाई गई है जैसे अगर मैं बात करूँ तो बेटा मद प्रदेश में एक प्रजेंग और reason है उस reason के अंदर बच्चों ये आपकी cement industries काफी ज्यादा आ government ने काफी बच्चों हाँ पर आपका लगाई है इंडश्टिस को तो वहां पर actually क्यों लगाए गया है बिकूज हम पर raw materials का मिलना काफी easy है जहां बच्चों calcium carbonate आसानी से मिल ला है magnesium भी बच्चों आपको मिल ला है इस function में जो compound की form मिल ला है और barrier भी मिल ला है अगर बटर इसको आप heat करोगे तो heat करने के साथ आसानी से आपको यहाँ पर कैसा मोक्षड मिल जाएगा जिसका आप आसानी से बिलकुल यूज का शक्ते हो तो मेरा basic mean कहाता समझने का कि इसको alkaline तो समझ में आया लेकिन अर्थ बोलने के पीछे reason आपका यह था next बच्चों में बात करूं तो यहाँ पर आपका metal का मतलब क्या है कि यह elements आसानी से लेक्ट्रों को release कर देते हैं because of lower ionization potential ionization enthalpy value तो इसलिए बच्चों इसको नाम पढ़ा है आपका alkaline earth metals यह बात आपको समझ ने के लिए कि बच्चों यहाँ पर मैं उसको अपने याद क्या से रखें तो याद रखने के पीछे देको बच्चों में बताऊंगा कि अपने पास बच्चों कितने प्याड़ते बच्चों देको 1,2,3,4,5,6,7 टोटल बच्चों हमारे पास थे 7 प्याट्चों यहाँ बच्चों आपको समझ में आती है ठीक है सबसे पहले बच्चों गुरुफ फर्स्ट के बारे बात कर रहे हैं तो गुरुफ फर्स्ट के अंदर बच्चों अभी आपको अपको अपको समझना है अभी सिर्प आपको ट्रिक देखनी है ठीक है तो बच्चों जो आपका है ब लिट्यम सब्सक्राइब को भागी थीक से डिच 오र nella जो भी बोल सकते हो जो भी आपको ठीक लगता है तो आप यहाँ इस तरीके से बोलोगे कि हेलीना की रूबी से आप बोलो रूबी से रूबी से फ्रेंड्शिप रूबी से फ्रेंड्शिप रूबी से फ्रेंड्शिप ऐसे आप बोल सकते हो तो हेलीना बच्चो एक बच्ची का नाम है लड़की का नाम है जिसकी बच्चो फ्रेंड्शिप के साथ है बच्चो फ् साथ-मेटल्स के ऊपर तो हां बच्चों देखो आपका DJ बैरिलियम है यह बच्चों आपका लेखा बीक मेटल बीक मेटल का मतलब क्या है बच्चों यहाँ पे आपका जो बैरिलियम है वो बच्चों आसानी से electrons को नहीं निकालता है, release नहीं करता है मतलब इसकी ionization, enthalpy, potential value काफी high होती है ionization, enthalpy या potential value बच्चो इसकी काफी high होती है जो आसानी से electrons को नहीं निकालते हैं, और valium बच्चो actually मैं cobalent compound को formation करता है, ionic compound का formation कम से कम करता है, क्यों? क्योंकि से rried rice metal और यहां बच्चो में बता हूं तो रीडियाय मच्छों कहां से मिलता है रीडियीम बच्चों आपको बात कर लुदि व dolubих औ है फ्रॉम डी इग्नियस रोक फ्रॉम से cash बच्यों आपको मिलता बात करें तो जहां से मेंगा बगैरा तो बच्चो जहां पitas चो भी आपकी इस रांट मिलता है簡 iron का हाफ लाइफ बिछों कीतना होता है, इड़याोन बन शिक्स सेविन फार चैनल्ट सम्थिंग होता है, तो ये बैच्चyas, इसा होता है , आपका हाफ लाइफ हाफ का मनदब क्या बाच्चду supervision έχει बन ग्राम दिया है तो इसको 0.5 भूने होने में, डिन बीन चाहीं, लगाि से किसे को याद करने का एक सिंपल सा लॉजिक है इस से बसक्ते हूँ इक हम बीटा बोल सकते है now this is beta, it कि और यह उट है यह मांगे हो गया Beा मांगे कार ऐसार का मतलब बच्छो आपका की अब सेंट्रों का होती है इससे आप बोल सकते हो आप बागी स्कूटर भी बोल सकते हो बोला जाता है बिटा मागे कार इसकूटर आपका जो फादर का मदब बाप हो तो बेटर को बही यहां पर कोई एक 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 जाम कौलीफाई किया उसने अच्छे से जही नीट और फिर उसने मागा है कि बिटा मैंगे कार स्कूटर बाप राजी यह तो आपको होगे बच्चों आप एलक्राइन अर्थ मेटल्स यह सिंपल सा लॉजिक होगा है य करने इस से स्टार्ट नियुग फेमली नेक्सीस कारबन नाइंट्रोजन ऑक्सीजन एन वच्छों आपका डैट इस इंट इस ना तो दो दो अगर में बात कुरूं की तो बच्छों यहां से आपका मेर दूल्स पीरियर्ट यह फोर हैं यह फाइप सिबिन इस तरीके हैं हो ही का मतलब हम बीटा बूल सकते हैं आप देखो यहां पर बोरोन है एलमुनियम है गैलियम है इंडियम है और थैलियम है और लास्ट के जो बच्चों अलिमेंट्स है यह हमारी सिलिवस के अंदर नहीं है तो इसे भी कुश्ण आती भी इतने इतना फोकस करने की रिकाइमेंट नहीं है जो हम याद करेंगे वे हम बटा एन उज्गल टो शक्सस्पीड तक के एललिमेंट को याद करेंगे यह को सबस्तु है इल से बच्चा आपका आलू हो गयाै बेगन अलू गाजर इन टेड़ा बेगन अलू गाजर इन ग्जल्दिक से लिखलो एंसे बैंगन अलू, गाजरेन ठेला इसी तरीके से बच्चो आपका आएगा बटा कारण family की बात करेंगे मैं configuration नहीं बाता रहूं सिर्फ याद करना सिखा रहा हूं बच्चो बटा कारण पर आएगे तो बटा क्या हो जाएगा यहां से अगर बच्चो आपके से याद कर सकते हो तो आप इसको ऐसे बोल सकते हो यहां से नहीं से बच्चो आपका नैटन फैमिली की बात करेंगे तो देखो बच्चो क्या होगा यहां से बो सकते हैं यहां से आपका नेपाल पकिस्तान ऐस्टिलया सब भीमार यहां से बीसे ओक्ति हैं लगर यहां पर और हुआ हो गया और कि यहां पर हो गया शीसे क्या बचू सिसे और शीसे बोलते हैं ना फिर बोलते हैं यहां पर उस्टाइल से यह भी आपका बंज आगा इसके बाद आता है आपका हेलोजन स्रीज तो यहां बच्छों में बात करूंगा देख सकते हो बढ़ा फ्लोरीन फिर कल बाहर आई अंटी फिर कल बाहर आई अंटी ठीक है ऐसे भी आप बोल सकते हो यह simple सा logic याद करना है बाकी और ऐसा आपको कुछ अधरभाईज दी लेना है next बचो यह बात करूँगा तो last बचो आता है helium, neon, argon, kipton, genon and redon इसके बारे बचो अपन को कैसे याद एकना है तो इसको आप याद सकते हो बड़ा है he, he का मतलब बचो लड़की का नाम है हीना, क्या बचो हीना, नीना और करीना के xerox रंगेन ऐसे आप बोल सकते हो हीना, नीना और करीना के xerox रंगेन तो यह एक याद करने का लोजिक अपना और ऐसा कुछ भी नहीं हीना, नीना और करीना के G-Rocks रगे हैं अपन इस तरीके से इसको याद कर सकते हैं तो बच्चो दों को S-Block याद हो गया, P-Block याद हो गया इसके बाद अब बच्चों में यहाँ पर बात करना चाहूंगा next बच्चों आएगा d block ठीक है तो d block के जो elements है उनको हम लोग कैसे याद करेंगे तो इस point पर discuss करेंगे तो d block के elements को बच्चों याद करने के लिए सबसे पहले बच्चों में बता हूँगा यहाँ पर आपका group के according ठीक है तो group के according के इस तरीके चीज़ें आपकी move करेंगे तो group पर according बच्चों में बात करूँ तो देखेंगे हम लोग यहाँ पर focus करने वाल है इस point पर तो बच्चों देखेंगे द्यान से बच्चों यहाँ पर d block तो d block के अंदर बच्चों में बात करूँगा तो बच्चों यहाँ पर आपका group 3, group 4, group 5, 6, 7, 8 तो यहाँ पर हम लोग के इस तरीके से और आपका 9 एन आपका 10 तो इस तरीके से भी दिको हम लोग यहाँ पर याद कर देंगे और दिको आजानी से आपको याद हो जागा ठीक है तो बच्चों हम देखो N is equal to 4, 4th period आने वाला है मतलब बच्चों आपका अगर मैं बात क्यों बड़ा यह जो 3D series आपको देख रहे हैं यह 3D series है बच्चों यह बच्चों आपको 4th period से आपकी बिलॉंग करती है ठीक है 4th period से आपकी start होती है तो इसको जैसे जनली क्या इट्रियम और आपका लेंध़नम स्कूटर यह लाया 0 इसकूटर यह लाया 1 वहां नेक्स नेक्स हम में बात करेंगे तो देखो यहां पी क्या होगा है इसे बो सकते हो न आहा तुम पर बीब लुजेयर बात करेंगे चालेंगे तो आप बुसकते हो झांक यहा या आप अपने भी कुछ लॉजिक वना सकते हो ना जो विए आपको याद करना तो आप भी अपने लॉजिक को डियाइन कर सकते हो बाकि जिस लॉजिक से मैं बाता रहा हूं वो लॉजिक आप याद रखोंगे तो आपको काफी मैनिफिट होगा और बचो यह जो नीचे के अलिमेंट्स है बचो रेडियोक्टिव अलिमेंट्स है यह न तो इस पितना फोकस नहीं करने जो हमाली एक पोल्टेटर से लिपस में जहीं नीट की वह पर जादा फोकस करेंगे नेक्स बचो आपका ग्रूप 6 की बचो बात करें इसके बच्चो नेक्स बचो आएरन रू थेडियां ओस्मेँ तो बच्चो फैले फैले रूई सी ओस यह नहीं है तो लेका है तो इसके बच्चो में बताओं तो आप यहाँ पर यहां पर डैसी गृृप 9 गृप 9 and group 10 and 11 and आपका इसको अपन कैसे आद करेंगे तो देख सकते हो कौन रहे एराक में कौन रहे एराक में मतलब कौन रहे एराक में बाइटीक है एराक में कौन रहे वहां तो ऑईल मिलता है ना पानी नहीं मिलता है तो कौन रहे एराक में इस तरीके से अपने को ट्रीक बनाना बाकी ऐसा कुछ निकल पड़ो पढ़ आला इस्तने के साभिद मेत्वाट रकते हो और लास्ट वटचो जंक कड़ी हो गई कड़ी हो कि कड़ी मतला जंग काफी जबाजास होने वाली है इस तरीके साथ इसे याद रख सकते हो पुश्य सिंपल स्लॉस्हा है कि आप उनको याद रखना है डीक हमारे सामने क्या है तो इसको अगर आप एक दो बार एक रहा जो कर लेख़ देखो के बारे में अटले शापू आइडिया होना चाहिए अब बच्चों हम लोग यहां पर चलने बाले हैं नेक्स आपका जो गुरू पाएगा अधिज दी लैंथनोड और एक्टनोड सीरीज को अपन कैसे याद करेंगे तो इसके बारे में हम लोग यहां पर फोकस करेंगे तो πति इसका बच्चों में बात करों तो लेंथनोड सीरीज के लिए थे सबसे पहले अब देखो क्यों वक्याद करने सीरीज के इडल वतों प्रेम की समाई सीने पर नदिया एंडिक मतलब प्रेम सीने पर नदिया एंडी मतलब नदिया हो गया सीने पर नदियाँ प्रेम की समाई यूं गदगद तब दिल हुआ और तुम अब लोटी इस तरीके से आप याद कर सकते हो बहुत है सेंपल सा लोजिक हो गया यहाद इसका वाद्स आते हैं आक्नोड सिर्स थे तो एक्नोड सेनते हैं पुराने आम पिक्रते के दोचो दिल्कों पुराने आम जो होते हैं बच्चों वो कम ही बिकेंगे मार्केट में ठीक है लोग कम खरीते हैं थोड़े पहले बाद उन्से निप्टेंगे पुराने आम कम बिकेंगे फिर बच्चों क्या होगा कैफे मैं ऐसे फर्माओ कैफे मैं ऐसे फर्माओ मैडम से नोच लड़ाओ ठ दीक है तो आप इस तरीस देखो देख सकते हो simple तरीगा क्या है बच्चों में अगर pull-out series की बबच्चों लंदर रिसी तका क्या हगा सीने पर नदिया बैर साथ Also a single-day एंड़ी प्रेम प्रेम समाई ठीन सीने पर नदिया प्रेम की समाई फिर आपका यू गद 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 तब दिल यास डी वा यू गद गद तब दिल हुआ और यह मतलब और बोल सकते हो और तुम अब लोटी हो गया ना आपको याद शेकर दोगो पेटा अक्षमाट सीरीस के अंदर थोड़े पहलबान उनसे निपतेंगे तो याद हो थोड़े पहलबान उनसे निपतेंगे पुराने आम कम बिकेंगे कैफे मैं ऐसे फर्माओ मैडम नो जडाओ कितना आसान तरीका है जल्दी सदाओ मुझे क्या है थोड़े पहले वान उनसे निप्टेंगे पुराने आम कम भी केंगे कैफे मैं ऐसे फर्माओ मैटम से नो जड़ाओ कितना सिंपल तरीका है याद हो गया आपको तो यह तो बच्चों हो गया आपका लेंटों रैक्नोंड करना है तो आई होप यह चीज़ें आपको समझ में आई होगी तो बहुत ही सिंपल सा लोजिका पंजरा फटर फट से एक बार रिवाइस करते हैं और देखते हैं क्या आपको यहाँ पर चीज़ा याद हो गई है अगर याद हो गई है तो बचो देखो सबसे पहले आस ब्ल पांगे कार सेंट्रो या फ्री स्कूटर पाप राजी और सिंपल तरीका नेक्स दो को बचो बैंगन आलू गाजर इन थेला नेक्स दो को बचो सुने अब ऐसे बोल सकते हो कहें सीता जी सुनो प्रभू यह ना पीबी मतला ब्लेड का अंदब प्रभू नेक्स और ने ने की बात करेंगे तो नेपाल पक्स्तान ऑस्टेलियार शब बीमार ऐसे बोल सकते हो याद करने अपन को ठीक है दुआ आपको बिल्कुल याद हुआ होगा, repeat करो मेरे साथ, next बचो चलेंगे, हम लोग D-Block पे, तो D-Block के अंदर बचो हम लोग Group के recording याद करेंगे, generally बच्चे क्या होते हैं D-Block के अंदर, period में भी याद करते हैं, मैं आपको period में याद करने का solution दूँगा बिल्कुल, लेकिन आपको Group के अंदर भी elements को याद होना चाहिए, क्यों? क्योंकि बच्चो यहाँ पे तीनी तीन तो element है, जो हमारी syllabus के अंदर आने वाले हैं, एन exam के अंदर, वो दो को simple सा तरीका है, अज़िए, कहाँ आया, पर हैं, सकूटर यह लाया, next लिए, तीन-जिरो हाप, तीन-जिरो हाप कर दो, तीन-जिरो हाप हो गया 9-9, बिना ना होते, नेक्स दोगो बचो, करो मॉर्रिंग बाग, important point है बचो, chromium family, करो मॉर्रिंग बचो देखना, बहुत important है आपका, करो मॉर्रिंग बाग, next आपका, मंदिर तक रेत में, मंदिर बचो कहां पर है, कहीं बचो जैसे आपका सी है, ocean उसके आसपास में कहीं पर है, मंदिर तक रेत में, आपको चलना है, या बोल जकते हो, मंदिर तक रेत में चलना है, okay, line को पूरा करने के, next बचो आएगा, फैले, रुई, सी, ओस, ओस, बचो, रुई की तरह है, आपके यहां पर फैल रही है, तो ऐसे बोला जा रहा है, कि जब आपका winter season होता है, उसमें जो बचो बात करे जाती है, तो इसमें ऐसे बोला जा रहा है, कि फैले, रुई सी ओस, जो ओस फैल रही है, वो चो रुई की तरह है, काफी soft है, next बचो आते हैं, तो कौन, कौन रहे एराक में, तो कुत्तर सिंपल है, कौन रहे एराक में, होगे ना, कोबाल्ट, रुतिनिय और आपका योडियम, next दो को बचो, nickel pattern, very important बचो, क्या होगा, nickel, पडो, पटियाला, होगे ना, next बचो, next बचो, next बचो, copper, silver, gold, very important, तो देखो जान से, आपका कुत्बुदीन आगरा आया, होगे ना, next दो को बचो, जंग कड़ी होगी, कड़ी मतलब बचा, काफी जबार बचो होगी, तो यह बच्चो होगी, आपके यहां पे, D-block, S-block और P-block, ऐसे बच्चो हम चलेंगे आपके, रिविजन के लिए, वितर लेंथनोट पे और, एक्टनोट पे, तो लेंथनोट बच्चो क्या बोलता है, लेंथनोट आपका बोलता है, जल्दी से फोकस हो, ले प्रेम की सभाई, यू गदगद तब दिल हुआ, और तुम अब लोटी, होगे ने आज, ओके, नेक्स दोको बचो, थोड़े पहलबान उनसे निप्टेंगे, नेक्स आपका पुराने कम बिकेंगे, नेक्स आपका प्राने कम बिकेंगे, नेक्स आपके में ऐसे फरमाओ, म आपका, इसको इस तरीके से आप याद करने का तरीका बताया है, मैंने बाखी लेक्ट्रोनिक के बारे में मैं डिसकास करूंगा भी, क्लियर पॉइंट है, आई होप कि यह चीज आपको समझ में यहाँ पर आ गई होगी, तो नेक्स पॉइंट पर हम लोग चलेंगे, और ब किये गए है, उन elements को बिटा आप उनके जो atomic numbers है, उसको हम लोग कैसे समझेंगे, यह हमारे सामने point होगा, तो atomic number को समझने के लिए बच्चो मैंने magic number आपको बताया है, तो मैं आपको लिखना चाहूंगा, तो करना क्या है, बच्चो आपको helium का पता है, बच्चो कितना, बत प्लस एट करेंगे तो कितना आ जाएगा बच्चों आगया ठीक है 18 प्लस एटीन करेंगे बच्चों कितना 36 आ गया फिर बच्चों देखो आप नेक्स थर्टी सिक्स और प्लस बच्चों करेंगे यहाँ पे 18 तो कितना होगा 36 प्लस एटीन गरेंगे बच्चों 54 आ जाएगा बिल्कुल सही 54 प्लस बच्चों धरी टू करेंगे तो कितना आएगा 86 आ गया जल्दी से बताओ कि यह बास समझ में आ रही है ठीक है नीचे के अलिमेंट बच्चों इस पर फोकस नहीं करना है क्योंकि इस पर प्रेक्टर्स करना आप तो बिलकुल आपको definitely चीज़ा ये समझ में आ जाएंगे, ये लोग का पता है कितना बच्चो 2, तो हीलेम का बच्चो का करना है, प्लस 8 करना है, कितना हो क्या 10, 10 प्लस 8 करना है, नेक्स बच्चो केतना हो 18, 18 प्लस आपको बच्चे 18 करना है 36, 36 प्लस 18 करना है 54, 54 प्लस 32 करना है तो 86, तो केतना आसानी से आप इस magic नंबर की help से आप निकाल पर रहे हो, बच्चो आप किसी भी given element का atomic number, अगर आपको first element का atomic number पता है, तो मैं आपको session देता हूँ, सिर्फ आप first element का atomic number याद रखो, बाकी के आपको atomic number है वो आप easily find out कर सकते हो इसी trick से, बात आपको समझ में आ रही होगी, clear point है, ओके हैं, इसके बच्चो, इसके बाद बच्चो मैं बात करूँगा यहाँ पे, कि जो आपका hydrogen है बच्चो, यह तो आपको novel किसके वारी मैंने बता दिया, अब आते बच्चो हो hydrogen पे, तो बटा यहाँ पे लगेंगो ही number, 2, 8, 8, 18, 18, 32, यह आपको मैं अची number लेग लिए मैंने, अब देखो जहां से, बच्चो आपको पता hydrogen कितना hydrogen का 1, तो 1 प्लस 2, 1 प्लस 2, कितना हो गया बच्चो 3, ली थे हमका, 3 प्लस 8, that is the 11, 11 प्लस 8, 19, बात आप समझ में आ रही है, 19 हो गया, नहीं चुटा, 19 प्लस 18, आपका 37, 37 प्लस बच्चो हम लोग यहाँ पे करेंगे, that is the 18, तो add करते हैं आपका 5 यहाँ पर आज जाएगा, next आपका होगा 3 प्लस 1, 4 प्लस 5, बल्किल 55, नहीं चुटा, 55 प्लस 32, कितना? 87, तो क्या आपको याद हुआ, मेरे साथ किरसे देखो, आपको बच्चों सिर्फ किस का पता था, hydrogen का atom की नमबर आपको पता था, बाकी के element का atom नमबर दोको मैंने क्यासे निकाले, magic नमबर की है बसे, तो यहाँ पर बच्चों क्या करना, आपको याज का पता है, तो बच्चों प्लस 2 करोगे जो 3, 3 प्लस 8 करोगे 11, 11 प्लस 8 करोगे तो 19, 19 प्लस 18 करोगे 37, 37 प्लस 18 करोगे तो बच्चों कितना हो जाएगा, that is 55, 55 प्लस 32 करोगे तो आपका 87, क्या बच्चों आपको 1st element गटोगे नमर पता है, हाँ बिल्कुल पता है, है बच्चों कितना होता है, 1 और helium कितना होता है, 2, बाखी के element के atom नमर मैं कैसे निकाल लोग, बहुत ही simple logic से निकाल लोग, कोई भी आपको difficulty नहीं होने बाली है, बास आपको समझ आगे होगी, अब बच्चों इसी तरीके से बाख्ण मेरे को पता है, बेलियूम का, ल чисे कितना है यह बchos के लिट पिरिए न मिट बच्चों किस-का नमर यह तो आपका 1st थर्ड प्रिएड की बच्चों बात करें तो sodium, magnesium, aluminium, silicon, phosphorus, sulfur, chlorine and argon इसी तरह के शुट तो आप मैं बात करेंगा बच्चों आपके फूर्थ प्रिएड की तो फूर्थ प्रिएड के अंदर बच्चों आपके elements आते हैं that is the potassium, calcium, and is scandium, titanium, titanium, benadium, chromium, manganese, iron, cobalt, nickel, copper, zinc and बच्चों यहां से आपको मेरा gallium, germanium, acetine, shill आपका shenanium, boron और आपका krypton यह बच्चों आता है फूर्थ प्रिएड जहां बच्चों आपका scandium से लेकिए बच्चों जिंक तक आता है बच्चों 3D series है ना 3D series बच्चों आपको 4D series, 5D series इस तरीके से बच्चों आपको different series मिल की जाएंगी और हमारे syllabus के अंदर बच्चों आता है 3D series, 4D series और 5D series काफी important है ठीक है तो हम आपसे चलते हैं ध्यान से देखो तो बच्चों मेरे को निकालना है 2, 8, 8, 18, 18, 32 आपको दोखो पता चला होगा कि S block के अंदर दो ग्रूप है एक है अलिकली मिटल्स, एक है अलिकली मिटल्स की बात करूँ तो बच्चों क्या आता है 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 ली ना की रूबी से फ्रेंड्शिप याद होगया न आपको शेकर दोखो बिटा मांगए कार शेंट्रो एक स्कूटर बाप राजी होगया ना तो दोखो S block तो याद होगया असानी से अब इसक Quiz लेकिन अब बिटा मेरे को निकालना है आपके बे Welsh अटम करें के नंबर तो क्यसे निकालेंगे तो याद तो पता नहीं है मुझे सर 12 प्लस 8 करेंगे मतलाब आपको 2 8 नहीं करना है यह तो बच्चो आपका hydrically different हो रहता है यहां से शेगीन प्रियर्ट के element बच्चो क्या करना है आपके 4 प्लस 8 कितना 12 12 प्लस 8 कितना 20 20 प्लस 18 38 38 प्लस आपका 18 तो आप एक बड़ एक करोगे बड़ा 56 56 प्लस 32 करेंगे तो कितना हैगा that is the 88 क्या मेरी बात समझ में आ रही है तो जब बच्चो आप अलिकली मेटल के बारे बात करोगे तो उस समय आपका 2 से स्टार्ट होगा जब अलिकली मेटल के बारे बात करोगे तो आपका first period को छोड़ रहे हो आप second period से स्टार्ट कर रहे हो ना तो बच्चो एट से स्टार्ट होगा तो आपका यहां से होगा 4 plus 8 12 12 plus 8 कितना 20 next आपका 20 plus 18 आपका यहां पर 38 हो रहा है 38 plus 18 तो 56 36 plus 32 तो आपका यहां पर हो रहा है that is the 88 तो आपको समझ में आ गया याद हो गया देखो कितना असान था इसके बाद देखो आते हैं बोरोन पर तो यह भी आसान इसके अंदर भी आप मैंची नमबर को यूज करना है और कैसे दो करना है बाद यहां पर 5 है यह बटा सेकिन्ड प्रियड के एलिमेंट है यहां पर आप कितना होता है 5 तो विtakeता 5 प्लस कितना 8 करना है कितना ओगया 5 प्लस 8 13 अब 13 कितना एट करना है आप गया 18, कितना हो गया, 31 31, प्लस बच्चो कितना मेट करेंगे, 31 प्लस यह आपका यहां से 31 हो गया 31 प्लस कितना 8 बच्चो 8 करो में, 18, कितना हो गया आपका 49, 49 प्लस बच्चो कितना करेंगे, next 49 प्लस कितना बच्चो 49 प्लस 32, yes that is the 81, हो गया तो यहां पर बच्चों देखो क्या है 8, then आपका 8 यहां से बच्चों होगा, 8 इसले डिफाइन होगा, then 18, 18, 32, बात फिनिस होगी, लास्ट एलिमेंट का तो आपने को याद करने ही नहीं है, तो सिंपल तरीका है, इसी तरीका से बच्चों कारवन, नाइट्रोजन, आक्षि तो इसमें कोई दिक्कत नहीं, तो magic number के help से आप आसानी से किसी भी element के atomic number निकल सकते हो, बात समझ में क्या है, और बैसे भी आपको मैंने बताया था, कि अगर आपको scan name का पता है, तो बाकी नीचे के element को निकलना कोई दिक्कत ही नहीं है, तो आसानी से आपका जो answer होगा, वो आपका बन जाएगा, क्या बात समझ में आ रही है, जैसे बच्चों मैं बात करूं, सब्सक्राइटी नहीं हमके, ठीक है, 22 है, 22 प्लस 18 करेंगे अपन, तो कितना हो गया, 22 प्लस 18 कितना हो गया, that is the, 40, बिल्कुल सही, 42 प्लस कितना करना है, 32, 42 प्लस 32, कितना हो गया, 72 72 प्लस 18 को अपने को याद कर नहीं है, ठीक है, तो आपको आसानी सिद्धों को यहाँ पे मिल ला है, तो हर किसी ऐलिमेंट का आप इसली फाइंड आउट कर सकते हो, जैसे कोई पूचे कि बच्चों बताओ, आपके ऑस्मियम में क्या होगा, भाई, हाई हाई अच्छी रि पता है ऊपको यहाँ पे फेरस आप ऐसे व्याद कर सकते हो, फसी फेर यू आपका ऐस, फेरस तरी ची से आद कर सकते हो, ठीक है, लेकिन अब क्या एख है, कि यहाँ पे आपको प्रेया आपको आपको पूचा गया तो आइरिम ya26 आईरिम्स से आपका बिलोंग कर रहा है, तो बेटा 26 प्लस कितना करना है, आपका यहाँ पे कितना 18, तो देखो बेटा 26 प्लस 18 कितना हो गया, 44 हो गया, 44 में कितना आड करना है बच्छो 32 आड करना हो गया उसमियम का, कितना आपका 76 हो गया, तो इस तरीक से आप किसी भी element का easily find out कर सकते हो, बच्छो atomic number, तो यह तो आ अगर पता है, तो नेक्स जो एलिमेंट्स आने बाले, जो आपने याद किया है, तो उनके अलिमेंट्स के वैटा नोमर कैसे निगाला जाएगा, तो यह सब चीजां क्या है, अगर मैं आपको यहाँ पर बता रहा हूँ, आप इसको एक पर लिक की देखना, आप मैं गरंट आपको थोड़ा टाइम, फर्स्ट ताम आपको थोड़ा टाइम लगे गा है, लेकिन शेकिंड टाइम जो आप लिखोंगे न तो अोमे जब लिक होगे, तो अ किसी भी गुरुब के फर्स्ट अलिमेंट्स आपको ताम नमबर पता यह वहाँ होगा, वह आपको मैंझ देख तो आपको यहाँ पर यह चीज समझ में आ गई है, clear point है, इसके बाद मैं next point ने आपे discuss करूँगा, कि बच्चो old pattern के गर मैं बात करूँ, तो old pattern के recording बच्चो इसको वोलते हैं first group, इसको वोलते हैं second group, यह third group, fourth, fifth, sixth, seventh, eighth, ninth, tenth, 11, twelfth, thirteenth group, 14, 15, 16, 17, and last one is 18th group, लेकिन बच्चो आपका कुछ new trends हुआ है, तो new trends के recording, IOPag ने कुछ modifications किया है, उन modifications के according, बच्चो S और P block के element को बच्चो हम मिलाके बोलते हैं, representative elements, बच्चो क्या बोलते हैं, representative elements हम बोलते हैं, आपके S और P ब्लोक के elements को मला के लेकिन D ब्लोक के elements को बच्चों represented element में हम count नहीं करते हैं यह बात आपको बटा समझ माने चाहिए पिर रिप्रेजेंटेटव elements और दोज़े element जो elements लगबग maximum जो बटा chemical compounds हमारी nature में present है जो भी बटा हमारी जो elements different compound का formation कर रहे है उसके अंदर बच्चो responsible ज्यादा होता है बटा S ब्लोक और P ब्लोक तो इसलिए बच्चों इसको बोलते है रिप्रेजेंटेटव elements उसके बाद बच्चों आता है आपका D block and F block ठीक है तो D and F block के बारे इम बच्चों इसको बोलते हैं और D block भी बोलते है ठीक है अब इसमें ज़ा trance element कौन-कौन से होते हैं एभी में बताऊंगा जब बेटा में बताऊंगा लेक्टोने configuration तो रेप्रेजेंटेटर अलिमेंट वेटा कौन-कौन से होते हैं S block पी ब्लोक के element अब एक बटा next पर नहीं बताऊंगा तो इसको बोलते हैं फर्स्ट ए इसको बहुते हैं second group इसको बहुते हैं third a group फॉर्थ ए ग्रोप फिप्ट ए ग्रोप मतलब बच्चो आपका S block पी ब्लोक के अंदर बच्चो एक को डालते हैं और बच्चो आपका D block बच्चों के अंदर हम लोग डालते हैं बी को तो इसके बी बच्चों कहां से start होते हैं फर्स्ट भी शेकेंड भी थर्ड भी फॉर्थ भी फिफ्ट भी शिक्स भी और सेबिन्थ भी बच्चों हम लोग बोलते हैं iron कोवाल्ट और निकल यह जो ग्रोप हैं इनको हम लोग बटा एक साथ बोलते हैं that is the 8th B group ठीक है तो इस तरीके से आप चीजों को समा सकते हो जो अगर बच्चों आपको पता है कि मेरे को पता है कि यहां पर आपका जो इसका आपको पता चल रहा है ठीक है मैजिक नमबर के हैं तो जब जो बटा अबर किसी बहुत का 16 है तो इसका मतलब क्या है सलफर के पास 16 ही बच्चों Watts है और इस पता है अलेक्ट्रोंस है तो इसके बटा कि आदे हिरयो जैने मेस अधर जिसको बोलते और ये तो इसके पिजा हम लोग चलते हैं एक इस बच्चो नेक्स लेक्चर के अंदर बच्चो अमनों डिसक्स करेंगे लेक्ट्रोनिक का इंट्फिगरेशन ठीक है और आज जो आपका डिसक्सन हुआ है उसके अंदर आपकी जो बॉड़न पिटेबल है वह बच्चो इसके डिजाइन करने के पीचे अंदरी मुचले का आपका क्या बीशिक पूइंट था ना उसके बाद आपका मैं डिसक्स कि की आपको टेपल याद क्या से करनी है कितनी में कितने कि प्रियर्ट्स हैं तो इस सारे के सारे पॉइंट्स आ वारे में डिसकस करूँगा, clear point, okay, thank you